Hello viewers, welcome to my YouTube channel HG Trades. दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे तीन शेयर्स बताने वाला हूं जिनके अंदर काफ़ी बड़ा मेजर मूव आने वाला है। तो गाइस देखते हैं कि ये शेयर्स कौन से हैं। तो गाइस हमारी लिस्ट में थर्ड नंबर पे जो शेयर है वो है Welspun Corp. ये एक लार्ज डायमीटर पाइप्स का मैन्युफैक्चरर है। आप इसमें देख सकते हो यहाँ पे एक काफ़ी बड़ा डाउन मूव आया इस पॉइंट के बाद, तो इसको हम मार्क कर लेते हैं। ये अप्रॉक्सीमेटली 295 है और प्राइस अभी इसी पॉइंट के पास ट्रेड कर रहा है। यहाँ से जो डाउन मूव आया था उसको मेजर करके देख लेते हैं, लगभग 40%। यहाँ से गाइस 40% का डाउन मूव आया था। चार्ट को मिनिमाइज करके देखते हैं। ये देखिए, इससे पहले इस पॉइंट के ऊपर प्राइस नहीं गया, मतलब ये ऑल टाइम हाई भी है इस शेयर का, और अभी प्राइस दोबारा से इसी पॉइंट के पास आया है। यहाँ से या तो हमें एक डाउन मूव देखने को मिल सकता है, या फिर अगर हमें यहाँ पे Breakout देखने को मिला, तो जहाँ से गाइस 40% का डाउन मूव आया था, इतनी बड़ी सप्लाई क्रिएट हुई थी, वहाँ पे अगर हमें Breakout देखने को मिलता है तो डेफिनेटली एक अच्छा अप मूव भी यहाँ से क्रिएट हो सकता है। सेकंड जो शेयर हमारे लिस्ट में है गाइस, उसका नाम है SKF India. SKF India is a leading supplier of product solutions and services. ये रोलिंग बेयरिंग जो होती हैं और सील्स, उन सब के अंदर प्रोडक्ट सर्विस और सॉल्यूशंस प्रोवाइड करते हैं। तो गाइस इसमें भी आप देख सकते हो, इसके अंदर भी कुछ ऐसा ही सेम स्ट्रक्चर बना हुआ है। यहाँ पे इस प्राइस पॉइंट पे काफ़ी बड़ा एक डाउन मूव आया था, इसको मेजर कर लेते हैं। ये लगभग 20-22% का डाउन मूव था और प्राइस अभी दोबारा इसी पॉइंट पे आया हुआ है। इसको एक बार मिनिमाइज करके देख लेते हैं। SKF India के केस में भी ये ऑल टाइम हाई था जहां से ये डाउन मूव आया, और अभी दोबारा से प्राइस इसी ऑल टाइम हाई के पास ट्रेड कर रहा है। मतलब अगर हम, हमें यहाँ पे भी Breakout देखने को मिलता है तो उसके बाद SKF India के अंदर भी बड़ा अप मूव आ सकता है। तो गाइस इसमें हमें क्लोजिंग चाहिए लगभग 5200 के ऊपर। तो आज जो क्लोजिंग हमें मिली है वो मिली है 5130 की। तो 5200 के ऊपर अगर क्लोजिंग मिलती है तो डेफिनेटली इसके अंदर भी एक बड़ा अप मूव हम देख सकते हैं। गाइस अब हमारे लिस्ट में फाइनल सबसे बेस्ट जो शेयर है ये है Tata Motors. Tata Motors के बारे में गाइस सबको पता है, ये ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर है। इसमें मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, डे चार्ट की जगह हम इसको वन मंथ चार्ट पे देखते हैं। गाइस यहाँ आप देख सकते हो मंथली चार्ट पे इस पॉइंट पे यहाँ पे मैं एक रेंज मार्क कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो डबल टॉप फॉर्मेशन हुई थी। प्राइस यहाँ पे आया जनवरी 2015 में और यहाँ से हमें एक डाउन मूव देखने को मिला लगभग 50% का। दोबारा से प्राइस इसी पॉइंट पे आया और यहाँ से हमें डाउन मूव देखने को मिला ऑलमोस्ट 90% का। तो गाइज ये मल्टी ईयर Breakout है। आप देख सकते हो यहाँ पे अभी जो प्राइस ट्रेड कर रहा है वो इस रेंज के ऊपर है। ये वन मंथ का चार्ट है, तो ये जो कैंडल है ये इस पर्टिकुलर मंथ के लिए बनी हुई है जो अभी ऑनगोइंग है। यहाँ पे इसने इस रेंज को ब्रेक कर दिया है, प्राइस इस रेंज के बाहर आ गया है। इस रेंज को थोड़ा सा मैं ब्रॉड कर देता हूँ क्लोजिंग एंड हाई के अकॉर्डिंग। तो ये रेंज जो है गाइस कुछ इस तरह से बनी है। अब इसको वन डे चार्ट पे चेक करते हैं।
गाइस डे चार्ट पर डेफिनेटली कंफर्मेशन हमें मिल चुकी है। ये कैंडल जो है इस रेंज के बाहर क्लोज हुई है अप साइड में, लेकिन वन मंथ चार्ट पे अभी हमें वेट करना होगा कंफर्मेशन के लिए। जो ये डबल टॉप क्रिएट हुए हैं, क्या इसका Breakout हमें मिलेगा? ये हमें मंथ एंड पे पता चलेगा जब मंथली क्लोजिंग हमें देखने को मिलेगी इस लेवल के ऊपर। गाइस वन डे चार्ट पे जो ये मूव आया है, इसके बाद भी काफ़ी अच्छा बड़ा मूव बन सकता है, क्योंकि जो प्रीवियस हाइज क्रिएट होते हैं उसका जब Breakout आता है तो उसके बाद डेफिनेटली एक बड़ा मूव देखने को मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो हाई क्रिएट हुआ था, इसको जब ब्रेक किया तो ये कैंडल काफ़ी अच्छी क्लियर कट इसने यहाँ पे Breakout दिखाया है। इसके बाद आप देख सकते हो ये अच्छा एक्सटेंडेड मूव हमें देखने को मिला है। तो ऐसे ही सेम यहाँ पे पॉसिबल है, क्योंकि इस कैंडल ने काफ़ी प्रिसाइजली इस लेवल को ब्रेक किया है, तो इसके बाद यहाँ पे हमें भी एक अच्छा एक्सटेंडेड मूव देखने को मिल सकता है। गाइस कोई भी ट्रेड लेने से पहले या कोई इन्वेस्टमेंट करने से पहले सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइज़र से डेफिनेटली कंसल्ट कर लीजिए या फिर अपना खुद का रिसर्च कीजिए। Technical Analysis सीखने के लिए आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पे राइट साइड बॉटम में आपको नंबर दिया गया है, आप हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भी मैसेज कर सकते हो और साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम हैंडल पे भी आप हमें मैसेज कर सकते हो Technical Analysis कोर्स में एनरोल करने के लिए। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.